नमस्कार दोस्तों स्वागता है आपका मिजान Ultimate Knowledge पर दोस्तों चैतर नवरातरे की नौमे दिन माता सिद्रातरी की पूजा की जाती है और साती साथ इस दिन सिरी राम चंदर जी का जन्व उठसब भी मनाया जाता है इसी कारण से चैत्र नवरात्री की नौमी अपने आप में बहुत ही खास माने जाती है अगर इस दिन आप लोग अपनी राशी अनुसार उपाय करके भगवान स्री राम चंदर जी की पूजा अर्चना करते हैं अब ऐसा करने से आपको आपके जीवन में कई प्रकार के लाव देखने को मिलते हैं तो आईए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं आज का अपना वीडियो दोस्तों अगर आप लोग में इस राशी के जा तक है और इस बात को चाहते हैं के नवरातरी के नौमी के दिन आप लोगों के उपर माता सिद्रातरी के सासत भगवान सिरी राम चंदर जी की भी किरपा हो तब इसके लिए आप लोगों को चैतर नवरातरे की नौमी के दिन भगवान सिरी राम जी को लाल सुगंधित पुश्प अर्पित करने चाहिए और साथी साथ आप लोगों को मुख्य रूप से अनार का भोग भगवान सिरी राम चंदर जी को लगाना चाहिए अगर आप लोग चैतर नवरात्रे की नौमी के दिन इस उपाय को करते हैं तब ऐसा करने से निश्चित तौर पर आपके जीवन में कई तरह की खुशियां आकर्शित होती है जो तिस अनुसार मीस राशी वालों के लिए यह उपाय बहुती कारगर सिद्ध होता है अगर मीस राशी के जातक इस उपाय को करते हैं तब ऐसा करने से उनके रुके हुए काम अपने आपी बनने लगते हैं